दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आप लोगों को Reverse Grey Hair की 10 सक्सेस स्टोरी शेयर करने वाली हूं, ताकि आप लोगों को प्रॉपर गाइडेंस के साथ मोटिवेशन भी मिले। तो चलिए शुरू करते हैं। नंबर वन, खुशी सोलंकी जी का कहना है कि उन्होंने आठ महीनों में अपने सेवेंटी परसेंट बाल काले कर लिए हैं। इसके लिए उन्होंने अपनी हेल्दी डाइट और व्यायाम का सहारा लिया, लेकिन मेरे कहने पर जब उन्होंने आंवला इंटेक शुरू किया तो उनके बाल काले होने का प्रोसेस फास्ट होने लगा। उन्होंने आंवला मुरब्बा खाना शुरू किया था। आप आंवला इंटेक के लिए फ्रेश आंवला जूस, आंवला पाउडर या आंवला मुरब्बा, इस तरह से आप आंवला को किसी भी फॉर्म में खा सकते हैं, लेकिन रेडीमेड आंवला जूस से बालों पर कोई बेनिफिट नहीं मिलता है। उनसे किसी ने पूछा कि उनकी एज कितनी है और कौन से प्रिकॉशन उन्होंने लिए। इस पर उन्होंने बताया कि उन्होंने नॉर्मल हेल्दी डाइट के साथ डेली एक घंटा व्यायाम किया और जब से उन्होंने मेरे वीडियोस देखे तो आंवला मुरब्बा डेली दो पीस खाना शुरू कर दिया, जिसकी वजह से बाल काले होने का प्रोसेस फास्ट होने लगा। मेरे बहुत सारे सब्सक्राइबर्स तीस पैंतीस साल की उम्र वाले बार-बार ये सवाल पूछते रहते हैं कि क्या थर्टी प्लस के बाद उनके बाल काले होने की गुंजाइश है। ऐसे लोगों को ये सक्सेस स्टोरी इंस्पायर्ड करेगी। नंबर टू, किरण एस जी का कहना है कि उनकी एज सत्ताईस साल है और उनकी बियर्ड के बारह से बीस बाल जो सफ़ेद हो चुके थे। उन्होंने दो महीने से लगातार ब्लैक स्ट्रैप मोलेसेस लेना शुरू किया तो अब उनके बियर्ड के तीन से चार बाल काले हो गए हैं। बहुत सारे मेल सब्सक्राइबर अपनी दाढ़ी के सफ़ेद बालों के लिए मुझसे रेमेडी पूछते रहते हैं। व्यायाम से सिर के बाल काले होते हैं, पर दाढ़ी के सफ़ेद बाल होने के बहुत सारे रीज़न होते हैं। मैंने ऑलरेडी उस पर वीडियो बनाया था। दाढ़ी के बालों के लिए आपको हेल्दी डाइट के साथ आंवला या ब्लैक स्ट्रैप मोलेसेस ये सब ले सकते हैं, लेकिन ब्लैक स्ट्रैप मोलेसेस बहुत ही गर्म तासीर का होता है, इसीलिए आपकी शारीरिक स्थिति के हिसाब से ही ले सकते हैं। इसके अलावा आप एक्सटर्नल केयर में मेरा मेलानिन ऑयल दाढ़ी के बालों के रूट्स में लगाकर हल्के हाथों से मसाज कर सकते हैं ताकि ऑयल स्किन में एब्जॉर्ब हो जाए। मेलानिन ऑयल अट्ठाईस नेचुरल इंग्रेडिएंट से बनाया गया ऑयल है। ये अट्ठाईस इंग्रेडिएंट्स बालों के पिगमेंटेशन को बढ़ाने का काम करती हैं। अगर आप खरीदना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में व्हाट्सअप नंबर दिया गया है, आप मैसेज कर सकते हैं या मुझे इंस्टाग्राम पर डीएम भी कर सकते हैं। नंबर थ्री, सुनील कुमार जी ने बताया है कि उन्होंने चार महीनों से बहुत सारी चीज़ें फॉलो की हैं और अब उनके बाल रूट से ब्लैक होने लगे हैं। उन्होंने मुझे इंस्टाग्राम पर बताया था कि वो आंवला इंटेक, हेल्दी डाइट, व्यायाम और शीर्षासन करते हैं। नंबर फोर, विपिन मेहता जी ने बताया है कि वो छः सात महीनों से व्यायाम कर रहे हैं और अब उनके बाल रूट से काले हो रहे हैं।
नंबर फाइव, अरबाज खान जी का कहना है कि उन्होंने मेरी सारी वीडियोस देखी, फिर उन्होंने अपनी वाइट बियर्ड का ट्रीटमेंट शुरू किया। उन्होंने आमल की रसायन, ब्लैक स्ट्रैप मोलेसेस और कलौंजी ऑयल का इस्तेमाल किया। एक महीने में उनके पाँच छः बाल काले हो गए और उनकी उम्र थर्टी फोर इयर्स है। जो लोग अपनी दाढ़ी के सफ़ेद बालों को काला करना चाहते हैं उनके लिए भी ये सक्सेस स्टोरी बहुत ही यूज़फुल है। नंबर सिक्स, काक कलजी ने बताया है कि वो पिछले बारह दिनों से बलायम कर रहे हैं और उनका एक सफ़ेद बाल काला हुआ है। बलायम से कुछ लोगों को बहुत जल्दी रिजल्ट मिलना शुरू हो जाता है। ये उनकी इंटरनल हेल्थ और एज पर भी डिपेंड होता है। अगर उनकी इंटरनल हेल्थ अच्छी है और कम उम्र है तो अक्सर जल्दी रिजल्ट मिलना शुरू हो जाते हैं। नंबर सेवन, फैज़न अली जी ने बताया है कि आंवला का कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। आंवला से हंड्रेड परसेंट बाल काले होते हैं और वो पाँच महीनों से आंवला मुरब्बा खा रहे हैं। अब उनके बाल कुछ कुछ काले हो रहे हैं। फैज़ल भाई पाकिस्तान से हैं। उन्होंने इंस्टाग्राम पर मुझे पूछा था कि पाकिस्तान में उनके एरिया में फ्रेश आंवला नहीं मिलता है लेकिन मुरब्बा मिलता है, तो मैंने उन्हें बताया कि मुरब्बा को पानी से वॉश करके खा सकते हैं। तब उन्होंने डेली मॉर्निंग में खाली पेट दो पीस आंवला मुरब्बा खाना शुरू किया। उन्हें पाँच महीनों में रिजल्ट मिलना शुरू भी हो गया। नंबर एट, ये मैसेज मुझे मेरी सब्सक्राइबर ने इंस्टाग्राम पर दिया था। उन्होंने अपनी डाइट का ध्यान रखा, साथ में डेली तीस से चालीस मिनट तक बलायम करती थी, पर उन्हें उस वक्त विश्वास नहीं था कि बलायम से बाल काले हो सकते हैं। जब उनके बाल बलायम से काला होना शुरू हो गए तो वो बहुत खुश हुई और उन्होंने मुझे मैसेज किया कि मैं जब देखती हूँ हेयर को रूट से ब्लैक होते हुए तो मुझे मिरेकल लगता है, इम्पॉसिबल चीज़ को पॉसिबल होते हुए देखना। ये सक्सेस स्टोरी उन लोगों के लिए भी है जिन्हें अभी तक बलायम पर विश्वास नहीं है। नंबर नाइन, रावत जी का कहना है कि बलायम से उन्हें रिजल्ट मिला है। तीन महीनों से वो बलायम कर रहे हैं, उनके कुछ बाल रूट से काले हुए हैं। नंबर टेन, अनुष्का यादव जी ने बताया है कि उनके दादाजी की उम्र 65 इयर्स है। वो बलायम डेली एक घंटा लगातार दो साल तक करते रहे और अब उन्हें फुल रिजल्ट मिल गया है। अब रिजल्ट मिलने के बाद भी उनके दादाजी डेली 20 से 30 मिनट तक बलायम करते रहते हैं और उनके दादाजी के बालों की क्वालिटी बहुत अच्छी हो गई है। उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आप लोगों को मेरा ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ मुझे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मुझसे जुड़े रहने के लिए मुझे सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you दोस्तों, thank you.